चलिए भाई, आज है फरवरी ट्वेंटी नाइन्थ, आज है लीप डे। ठीक है, चार साल बाद एक साल आता है ये दिन, ऐसा एडजस्टमेंट, ये सबको पता है। कभी सोचा है कि ये ऐसा एडजस्टमेंट क्यों नहीं हुआ, जीरो जनवरी या बत्तीस दिसंबर, ये उनतीस फरवरी क्यों आता है?
बताओ।
मैंने तो पढ़ लिया, माथा कपची कर लिया, लेकिन ऐसे मैं बेसिकली आपके साथ थॉट छोड़े जा रहा हूं, इंक्विजिटिव रहना चाहिए, आप भी पढ़िएगा ये उनतीस को फिट क्यों करा गया। <laughs> लेकिन चलिए, आज है महीने का आखिरी दिन, प्लस आज है महीने का आखिरी गुरुवार, तो आज मंथली बड़ी वाली फरवरी वायदा की एक्सपायरी की कर लीजिए तैयारी। खुलते ही कुछ इंपॉर्टेंट चीजों पर रिएक्शन होना है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट यूएस के कल शाम को आने थे जीडीपी नंबर्स। आज शाम को हमारे शाम साढ़े पांच बजे हमारा भी जीडीपी आंकड़ा आना है। आज सुबह ग्यारह बजे कैबिनेट की बैठक भी शेड्यूल्ड है। कैबिनेट है, सीसीईए नहीं है, ऐसा बताया गया है। और कल शाम को जो निफ्टी के इंडिसीज में बड़े रीजिक्स अनाउंस हुए हैं, बदलाव अनाउंस हुए हैं, उस पर भी हम रिएक्ट कर रहे होंगे। खैर, उन सब की बातें आगे, पहले लेकर आइए कल का सेशन स्क्रीन्स पर। दिक्कत भरा बाजार, सब सुबह ठीक ठाक दिख रहा था, सारे समीकरण ठीक ही थे, कंसोलिडेशन टाइप फील था। तो जिस तरह का फिर बाजार का सेकंड हाफ में बिहेवियर था, मेरे ख्याल से सरप्राइजिंग सबके लिए होगा और काफी हद तक वो सेशन पेनफुल था। पर कहा जाता है भाई आजकल एक्सपायरी रिलेटेड सारे मूव्स एक दिन पहले डाइजेस्ट हो जाते हैं, हो गए तो अच्छा ही है। आज एक कंसोलिडेशन फ्लैट थका बोरिंग दिन भी चलेगा। और कल का सेशन जो पैन आउट हुआ उसका एक, एक जो, जो एक बार ब्रेथ रखिएगा स्क्रीन पे। कल सुबह एक वार्निंग के तौर पे डिस्ट्रीब्यूशन हाईलाइट किया गया था, कैसे मिड कैप स्मॉल कैप्स में अंडर परफॉर्मेंस स्टॉक है, बढ़ता चले जा रहा है पिछले कई कारोबारी सत्रों से। कल वो और प्रोफाउंड हो गया। कल का market breadth advance decline please screen पे रखिए, कासा डिटोरिएटेड इस समय आपकी स्क्रीन पे नजर आएगा आपको। वन इस टू सेवन का रेशियो मोटा मोटी, एक बड़ा तो सात स्टॉक्स ऐसे थे जो कमजोरी, जो दबाव के साथ ट्रेड कर रहे थे। खैर आएंगे मार्केट में डिटेल में चर्चा करेंगे। गिफ्ट निफ्टी क्या संकेत दे रहा है वो भी दिखा देता हूं। फिर कल ही की तरह चालीस पैंतालीस पॉइंट शुरुआत में, कल सुबह भी एग्जैक्टली यही दिखा रहा था। सात बजे वही चालीस बयालीस पैंतालीस पॉइंट हल्की मजबूती के साथ शुरुआत होने के इंडिकेशंस। ऐसा बाजार ने मूड बिगाड़ा कल कि सेलिब्रेट भी नहीं कर पा रहे। आज दरअसल सैलरी डे है, उसकी इंपॉर्टेंस ही गड़बड़ा गई। <clears throat> लेकिन चलिए, नीरज जी बगल में बैठे हैं। ये किसके? इतने पाँच सौ के नोट कौन देता है आजकल? अपने तो चिल्लर वाला मामला है। खैर, नीरज जी बताएँगे आपको कैसे, किस तरह के ग्लोबल समीकरण, अरे हटाओ यार नोट को, आ, किस तरह के ग्लोबल समीकरण बैठ रहे हैं। वीरू बताएँगे कैसे निफ्टी निफ्टी बैंक पे आज हमको स्ट्रेटेजाइज करना, हर सब बताएँगे रोज की तरह बढ़िया से सारे important stocks in news. Gift Nifty दिखा दिया, सबड्यूट से शुरुआत होगी, फ्लिप करिएगा एशिया और उसके बाद यूएस भी रख दीजिएगा। देख लीजिए हमारे एशियाई पीयर किस तरह का कामकाज कर रहे हैं। प्रोड्यूसर साहब ने मेंशन कर रखा था, थोड़ा सा ग्लोबली थोड़ा सा ठंडा मूड है। ये देखिए आपकी सीरीज में लार्जली सारे मार्केट फ्लैट से आधे परसेंट के दबाव के बीच में झूलते हुए नजर आएंगे। और यूएस से संकेत भी ऐसे ही है, फ्लैट से आधे परसेंट का दबाव था, फ्लैट कोई डाउ था तो आधा परसेंट nasdaq कमजोरी के साथ ट्रेड कर रहा था। और आज सुबह के फ्यूचर्स भी एकदम फ्लैट, स्लाइटली इन रेड, लेकिन एकदम फ्लैट कामकाज करते हुए। ये समीकरण है। तब और आपकी पहली प्लेट दिखाइएगा, कहां यूएस के फ्यूचर्स छोड़े गए थे हम डाइजेस्ट करके और कहां इस समय आज सुबह कामकाज कर रहे हैं। ये जो डिफरेंशियल है ये आपकी स्क्रीन पर है, बिल्कुल मिला जुला। डाउ थोड़ी तेजी दिख रही है, nasdaq थोड़ा पस दिख रहा है, डिफरेंशियल, और एसएनपी जहां छोड़े थे वहीं है, तो ज्यादा कुछ है नहीं, और वैसे ही ग्लोब रिएक्ट भी कर रहा है। ऐसे में नीरज जी से जाना जाए भाई, वो जीडीपी के आंकड़े, वो पता नहीं पीसीई, कोई सारे एफओएमसी मेंबर्स की स्पीचेस, क्या निकला, क्या इंपॉर्टेंट है वो जान लिया जाए। नीरज जी गुड मॉर्निंग, क्या चल रहा है?
गुड मॉर्निंग आशीष। देखिए यूएस मार्केट में ऐसा कुछ खास नहीं था जिससे क्यों लेके हम लोग कल हाँ। इतना गिर पड़े, वहाँ तो नॉर्मल था, फ्लैट टू नेगेटिव कह सकते हैं आपकी 10 20 30 पॉइंट की रेंज में मार्केट घूम रहा था। <clears throat> जीडीपी का आंकड़ा भी आया और जीडीपी का आंकड़ा स्लाइटली बिलो है, 3.3 के सामने 3.2 Q4 का उनका जो नंबर था, ये सेकंड एस्टिमेट ध्यान रखिएगा, थर्ड एस्टिमेट फाइनल होता है, तो आप मान लीजिए कि 3.2 के आसपास ही कहीं कहीं सेटल हो जाएगा। लेकिन एनुअलाइज बेसिस पे बहुत ज़बरदस्त, एफ वाई ट्वेंटी थ्री उनका कैलेंडर ईयर होता है, ढाई परसेंट की जीडीपी है, पिछले साल यानी 22 में 1.9% थी, तो बहुत स्ट्रांग इकोनॉमी है, इसमें कोई डेवलप्ड इकोनॉमी अगर 2% से ऊपर ग्रो कर रही है तो उसको बहुत मजबूत मानना चाहिए। तो इसलिए जीडीपी की वजह से मार्केट में कोई बहुत खुशी या बहुत दुखी वाला नहीं था मामला, फ्लैट सा था। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आप जो एक दर्जन अधिकारियों के नाम गिना रहे थे उसमें से कल तीन ने अपना ज्ञान दिया और तीनों ने कहा कि रेट कट की जल्दी नहीं है, इन्फ्लेशन पहले कंटेन करना है।
हाँ।
उसमें तीनों लोगों ने कहा कि 2% इन्फ्लेशन के लिए बहुत स्ट्रांग लॉजिक होना चाहिए रेट कट के लिए कि 2% के हम करीब पहुंच गए हैं। उसमें अटलांटा, न्यूयॉर्क, कॉलेज, ये सारे लोगों ने कहा। तो अभी तीन लोग एक साथ नेगेटिव बात कर रहे थे मार्केट के लिए, लेकिन फिर भी मार्केट ने वैसा कोई सेल ऑफ नहीं दिखा। तो यूएस मार्केट मैंने कहा था इकॉनमी इतनी स्ट्रांग है कि मार्केट छोड़ने के लिए कोई तैयार नहीं, तो वहाँ पे नॉर्मल सिचुएशन थी, एकदम एक जैसे यूजुअल ट्रेड होता वो होता रहा। Crude हमारे लिए थोड़ा फेवरेबल है कि तिरासी से नीचे गिर गया, लेकिन वो भी कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि इन्वेंट्री डेटा आया था यूएस का, थोड़ा बढ़ गया है, तो इसे आधा डॉलर एक डॉलर के ऊपर नीचे होता रहता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, तो इसको भी ध्यान रखना चाहिए। हाँ, इस बार बिटकॉइन में आपने ध्यान नहीं दिया, हल्के हल्के वो साठ हज़ार के पार निकल गया यार।
साठ हजार यस ध्यान दिया था।
लगाया था पैसा?
अरे भाई हम कभी ना लगा पाए।
एक एक भी होता तो सोचो कितना पैसा होता यार।
हाँ गजब फट रहा है।
एक बिटकॉइन साठ हज़ार डॉलर का, बाय गॉड।
हम्म।
मार्केट अच्छा है मतलब कोई दिक्कत नहीं है।
मेरा पैसा कहीं ना कहीं रास्ता ढूंढ लेता है, अभी बिटकॉइन को चेंज कर रहा है।
हाँ, अब इधर नहीं तो उधर।
ठीक बात, सब बढ़िया है भाई साहब, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, वहां के आंकड़ों से भी कोई दिक्कत नहीं है। ये तो सारे सेंट्रल बैंकर्स अब उसी टोन पे चले गए। हमारे शक्तिकांत दास सर भी वही कह रहे थे, चार परसेंट टारगेट, fed ऑफिशियल भी दो परसेंट टारगेट, सब वही चिपक गए। तो अब थोड़ा समय लगेगा वो पिवट आने में या घूमने में कहानी को। खैर, कल का मार्केट वाकई सेकेंड हाफ पेनफुल, दबाव गहराता चला गया, दिक्कतें आई, सारे इंपॉर्टेंट लोअर थ्रेशोल्ड्स को तोड़ने की कोशिश कर रहा था बाजार, जो इंपॉर्टेंट लेवल्स थे पहले वो बाईस हज़ार के लेवल्स पे जो सिग्निफिकेंट पुट राइटर्स का जोन, उसके बाद हमारे वो एवरेजेस की तरफ बढ़ चले थे हम, और ब्रॉडर मार्केट्स का पेन तो और भी ज़्यादा एविडेंट था। ऐसे में वीरू से जाना जाए, कल के बाद आज के समीकरण बैठ कैसे रहे, अब जो एक्सपायरी डे सामने खड़ा है क्या अप्रोच रखें? वीरू गुड मॉर्निंग, क्या करना है निफ्टी, क्या करना है निफ्टी बैंक में?
Good morning. गुड मॉर्निंग आशीष। देखिए, कल के सेशन को डिफाइन करते हैं।
हम्म।
कल सुबह हमने अप्रोच यही थी कि बाईस दो सौ एक इंपॉर्टेंट सप्लाई क्लस्टर है, एक कॉल राइटर्स का जोन है, वहां नहीं टिकेगा 223 पे रिजेक्शन आएगा, प्रॉफिट बुक करिए, कैश में कन्वर्ट करिए। बट हाँ, मेरी अप्रोच थी कि मैं डिप्स को बाय करूंगा, वो अप्रोच ठीक नहीं निकली। सेलिंग प्रेशर हायर लेवल से इतना था कि मत पूछिए, आपने डिफाइन कर दिया। क्या क्या टूटा? बाईस हजार टूटा option base, expiry minus one day पे। हमने बाय का एफर्ट रखा था बाईस हजार अस्सी पे, वो टूट गया टेन डे और हमने बाय का एफर्ट रखा था अगर हमें इक्कीस नौ सौ इकहत्तर मिले, that was twenty day exponential moving average. तो एक सेशन में आपने दो एवरेज को तोड़ा, एक सेशन में आपने ऑप्शन बेस को तोड़ा। इस आ, डेटा के पीछे इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर आप देखें कल की एफ की सेलिंग काफी बड़ी थी, अठारह सौ सत्तर करोड़ रुपए की, लेकिन डीआईएस ने इतना कंपनसेट भी किया, करीब करीब अठारह सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का बाय किया। इंडेक्स उन्होंने बेचा करीब ढाई सौ करोड़ रुपए का, चौबीस सौ कॉन्ट्रैक्ट उनके शॉर्ट थे, स्टॉक फ्यूचर्स बेचा। मैं कैसे इस सेशन को अप्रोच करूंगा? देखिए आशीष, ग्लोबल मार्केट्स उतने जिटरी नहीं है, खराब नहीं है, और कैसे अप्रोच करना है सेशन को? एक्सपायरी डे, ये नॉर्मल सेशन नहीं है। आज के लिए हम सारे मतलब टेन ट्वेंटी के नीचे ट्रेड कर रहे हैं निफ्टी पर। बड़े कॉल राइटर्स परसिस्ट करते हैं बाईस हजार, बाईस एक सौ, बाईस दो सौ, इन दो रेंजेस पे जिसमें हमने कल जिसको हमने तोड़ा है। नीचे मीनिंगफुल अगर कोई भी point as per the put writers इस जोन में है, that is two one eight double zero, इक्कीस आठ सौ। जो पिरामिड्स आपकी स्क्रीन पे आएंगे वो क्लियरली रिफ्लेक्ट कर रहे हैं कि इक्कीस आठ सौ एक पुट राइटर का जोन है फॉर एक्सपायरी डे, और बाईस हजार, बाईस एक सौ, बाईस दो सौ कॉल राइटर्स का जोन है।
टेन ट्वेंटी आप तोड़ चुके हैं, फिफ्टी बहुत दूर है, फिफ्टी है इक्कीस छह सौ इक्यासी पे, बहुत दूर है अभी वो वहां पे। मैं कैसे अप्रोच करूंगा? देखिए आशीष, रेजिस्टेंस वन आपकी स्क्रीन पे आएगा और वो है करीब करीब आप समझ लीजिएगा बाईस हजार तेरह और बाईस हजार इकसठ, यानी पहला कॉल राइटर और एक टेन डेमा। इसके नीचे तो सेल ट्रेड काम करेगा, नो डाउट अबाउट दैट. इसके नीचे सेल ट्रेड काम करेगा और सेल जब आप करें तो याद रखिएगा कल के लो को ध्यान में रखिएगा और उसके बाद जो लोअर पिवट पॉइंट्स में डिस्कस किए हैं आठ सौ पचानवे, आठ सौ छप्पन, आठ सौ तीन, सात सौ चौसठ, इसको अपने जहन में रखिएगा। बाईस हजार तेरह और इकसठ के नीचे प्रेशर रहेगा और लोअर पॉइंट्स शॉर्ट कवर करने के लिए ये रहेंगे। और एक इक्कीस आठ सौ जो कि पुट बड़ा हुआ होल्ड करती है क्योंकि price डैमेज हुआ है, निफ्टी आईटी ने भी आखिरी में कंट्रीब्यूट किया। एक्सपायरी रिलेटेड शॉर्ट कवरिंग कब आ सकती है? या तो हम कल के लो को डिफेंड कर ले, उसको ना तोड़े, या फिर पिवट पॉइंट से, या फिर Ashish on the higher side अगर आप बाईस हजार तेरह और बाईस हजार इकसठ तक टेन डे एक्सपोनेंशियल एवरेज को क्रॉस करके ट्रेड करने लगे, तब हायर साइड पे बाईस एक सौ इकतीस और एक सौ तिरासी और टू टू थ्री आ सकता है। यह है निफ्टी पर अप्रोच। क्लियर है, बाईस हजार तेरह और बाईस हजार इकसठ तय करेगा। The ten day in call writer zone. Nifty bank का आशीष price डैमेज काफी सिवियर था। हमने कल इंट्राडे लो जो क्रिएट किया वो almost hundred day exponential moving average था, जो कल लो क्रिएट हुआ है पैंतालीस आठ सौ पचास। बड़े कॉल राइटर्स छियालीस दो सौ, छियालीस तीन सौ, छियालीस चार सौ, छियालीस पांच सौ पे प्लेस्ड हैं। मेरी अप्रोच क्या रहेगी, पिरामिड्स आपको देखिएगा क्लियरली विजिबल है कि फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड से फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड ये कॉल राइटर्स का मेगा सप्लाई जोन है। छियालीस दो सौ और छियालीस पांच सौ के बीच में बड़े कॉल राइटर्स परसिस्ट करते हैं, प्लस ये क्लस्टर ऑफ मूविंग एवरेजेस भी है। तो छियालीस दो सौ रेजिस्टेंस लेके आइएगा, छियालीस दो सौ, छियालीस दो सौ इक्कीस जब तक इसके नीचे है सेल ट्रेड काम करेगा। और उस ट्रेड को कवर कहां करना है? उस ट्रेड को कवर करना है कल का लो चेक करेगा, या फिर आपके नीचे मैंने पिवट पॉइंट्स दिए हुए हैं फोर फाइव सिक्स थ्री थ्री और थ्री सेवन जीरो, यहां पे आप कवर कर सकते हैं। एक्सपायरी डे है, थोड़ा याद रखिएगा, पिवट पॉइंट्स पे कवर भी करिए। बट अगर बैंक निफ्टी किसी भी सर्कमस्टेंसेस में, क्योंकि ओवरसोल्ड भी है, कल हंड्रेड डे में विजिट करके आया है एक्सपायरी माइनस वन डे पे, अगर छियालीस दो सौ इक्कीस के ऊपर चलना शुरू करे तो अ शॉर्ट कवरिंग स्विंग, याद रखिएगा शॉर्ट बहुत है यहाँ पे, a short covering swing towards three ninety, five seventy four और सेवन थर्टी पॉसिबल है। तो आशीष कल दोनों ही इंडिसेस का लो प्लस निफ्टी के लिए बाईस हजार तेरह, बाईस हजार इकसठ, the ten day exponential moving average आज सबसे क्रिटिकल लेवल रहेगा एक्सपायरी डे के लिए। आशीष
बहुत बढ़िया। <clears throat> ये है एक्सपायरी डे का निफ्टी, निफ्टी बैंक का अप्रोच। हर्षदा से जान लिया जाए सारे important stocks in news. Harshada, good morning.
Good morning Ashish. आज ऑफ कोर्स मीडिया सेक्टर की जो सबसे बड़ी डील वो हो चुकी है रिलायंस और डिज्नी दरअसल एक जॉइंट वेंचर के तहत आता हुआ दिखाई देगा। ऑफ कोर्स स्टार इंडिया जो इंडिया ऑपरेशंस है डिज्नी के, उसका पूरा कारोबार इस जॉइंट एंटिटी में आता हुआ दिखाई देगा। करीब करीब रिलायंस 11,500 करोड़ इन्वेस्ट करने वाला है इस पर्टिकुलर वेंचर में और इस वेंचर को आंका गया है सत्तर करोड़ की ईवी पर, तो वो in fact post money basis पर आपको देखनी होगी वैल्यूएशन। कंप्लीशन पर जेवी जो कंट्रोलिंग स्टेक रहेगा रिलायंस के पास 16.34 परसेंट हिस्सा, ऑफ कोर्स वायोकॉम 18 के पास 46.82 परसेंट हिस्सा और डिज्नी 36.84 परसेंट हिस्सा होल्ड करेगी इस पर्टिकुलर जेवी में। जो सारे डिज्नी के इंडिया एसेट्स हैं और जो लाइब्रेरी है वो इस जेवी का हिस्सा बनती हुई दिखाई देगी। तो एक बड़ी मैसिव डील दरअसल जिसकी अपेक्षा थी मार्केट को, वो अनाउंस हो चुकी है। तो आज रिलायंस इंडस्ट्रीज रेडार पर रखेंगे, बाकी मीडिया स्पेस रेडार पर रखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंटली नेटवर्क 18 पर आपकी नजरें होनी चाहिए जो वायोकॉम 18 को मैनेज करती है। तो वो इनफैक्ट स्टॉक्स रेडार पर रहेंगे और ड्यू डिस्क्लोजर आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा है कि आप एक इंडिपेंडेंट एडवाइजर से भी बात करें, क्योंकि जिस चैनल पर आप ये खबर सुन रहे हैं ये इसी नेटवर्क का हिस्सा है। दूसरी तरफ एनएसई के जो बड़े बदलाव आने थे, तो यूपीएल बाहर हो रहा है जैसे एक्सपेक्टेड था, लेकिन श्रीराम फाइनेंस को दरअसल जगह दी गई है। तो ये निफ्टी 50 का हिस्सा बनेगा इफेक्टिव 28 मार्च। ऑफ कोर्स अब की बारी उन्होंने कहा भी है, कुछ कारण दिए हैं कि high six month average of free float market capitalisation with eligible universe के तहत श्रीराम फाइनेंस को चुना गया है निफ्टी का हिस्सा बनने के लिए। अच्छा, इसके साथ ही निफ्टी नेक्स्ट 50 में भी कुछ बदलाव हुए हैं। तो जो स्टॉक्स पार्टिसिपेट करेंगे और निफ्टी नेक्स्ट 50 का हिस्सा बनेंगे उसमें जियो फाइनेंस है, उसमें पीएफसी आरईसी है, अदानी पावर है और आईआरएफसी है। तो सरकारी कंपनियों का एक बड़ा शो आता हुआ दिखाई दे रहा है। ये इनफैक्ट निफ्टी नेक्स्ट 50 का हिस्सा बन रहे हैं और जो बाहर निकल रहे हैं उसमें of course PNG finance, PI industries, Muthoot finance, Adani Wilmar जैसे स्टॉक्स हैं और श्रीराम फाइनेंस जिसको एक प्रमोशन मिला है, ये निफ्टी 50 का हिस्सा बनेगा। ये स्टॉक्स आप रेडार पर रखेंगे। इनफैक्ट निफ्टी 500 की भी सूची में कई सारे बदलाव हैं, वो आगे ऑफ कोर्स हम शेयर करेंगे। कोल इंडिया और भेल दोनों ही काउंटर्स रेडार पर रखिएगा। कोल इंडिया ने दरअसल एक जॉइंट वेंचर साइन किया है भेल के साथ। ये अंडरटेक करेंगे कोल टू केमिकल बिजनेस के को, जिसमें कोल इंडिया करीब करीब 2000 टन प्रतिदिन का अमोनियम नाइट्रेट प्लांट सेटअप करने वाले हैं और इसमें भेल की 49% हिस्सेदारी रहेगी, कोल इंडिया की इक्यावन परसेंट की हिस्सेदारी रहेगी। ये दोनों ही स्टॉक्स उस लिहाज से आप रेडार पर रखेंगे। पीबी फिनटेक लगातार पिछले कई सत्रों में तेजी में रहा है। आपको पत, याद होगा कि पिछले कुछ दिनों में हमने वो अपडेट दिया था कि आईआरडीए ने इनफैक्ट एक टेंटेटिव अप्रूवल मिल गया दिया था इनको एक कॉम्पोजिट ब्रोकर के तौर पर ऑपरेशंस चलाने के लिए। अब वो फाइनल गो अहेड मिल गया है, खबर आ चुकी है, तो वो स्टॉक भी आप रेडार पर रहे, रखेंगे। लाइसेंस इनको मिल गया है कॉम्पोजिट ब्रोकर का। वीनस पाइप्स के लिए भी अपडेट आ रहा है। इन्होंने कहा है कि एनुअल कैपेक्स करीब 175 करोड़ का ये करने वाले हैं। नेक्स्ट फेज ऑफ ग्रोथ को केटर करने के लिए फिटिंग बिजनेस में भी कंपनी उतर रही है और उस लिहाज से फिर अपनी कैपेसिटी को एक्सपैंड करेगी सीमलेस और वेल्डेड पाइप्स और ट्यूब्स वाले बिजनेस में। तो ये स्टॉक भी आज रेडार पर। ऑयल इंडिया के लिए भी अपडेट ये है, सेकंड इंटरिम डिविडेंड की घोषणा होगी।
मार्च एट्थ को, यानी कि अगले हफ्ते उस पर विचार होता हुआ दिखाई देगा।
रखिए तमाम Stocks को अपने रडार पे। क्विकली छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के उस पार जब लौटेंगे तो आज का इवेंट्स कैलेंडर और कमोडिटी स्ट्रैटेजी। चलिए भाई, ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। आज का इवेंट्स कैलेंडर सबसे इंपॉर्टेंट तो मंथली एक्सपायरी का दिन है। कैबिनेट की बैठक सुबह 11 बजे, एजेंडा मेरे ख्याल से कुछ ही देर में क्लैरिटी आती हुई नजर आएगी। शाम साढ़े पांच बजे हमारा जीडीपी का नंबर पिछली बार के 7.6% से ज्यादातर इकोनॉमिस्ट मानते हैं एक कम आंकड़ा आने वाला है। <clears throat> साथ ही हमारे फिस्कल डिफिसिट और इंफ्रास्ट्रक्चर आउटपुट का डेटा भी आज शाम को पोस्ट मार्केट रिलीज होगा। रिजल्ट्स हैं एक रिसेंटली लिस्टेड कंपनी जिसके पहली बार नंबर आएंगे, राशि पेरिफेरल्स के। कुछ बोर्ड मीट्स हैं, उसमें पीएफसी एफवाई ट्वेंटी फाइव अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए अपना मार्केट बोरोइंग प्रोग्राम डिसाइड करेगा। Five star business finance fund raising पर बोर्ड मीट कर रहा है आज, पर शायद लार्जली एनसीडी इशुएंस के जरिए, तो part of the doing business वाला मामला है, फंड रेजिंग होगी। बजाज ऑटो का तो बड़ा बायबैक अनाउंस हुआ था, आज उसकी एक्स डेट और उसकी रिकॉर्ड डेट है। <clears throat> दो बायबैक्स आज से खुलने जा रहे हैं। जायडस लाइफ साइंसेस का बायबैक आज खुलेगा 6 मार्च, यानी कि अगले वेडनेसडे को बंद होगा। कुल मिलाकर 59.7 लाख शेयर्स का बायबैक एक हजार पांच रुपए पर 600 करोड़ रुपए खर्च करेगी कंपनी। टेंडर रूट, ऐसे ही टेंडर रूट से कावेरी सीड्स का सिमिलर टाइम फ्रेम में आज खुलेगा। 725 रुपए पे ये टेंडर रूट के जरिए बायबैक की शुरुआत आज से। जीपीटी हेल्थ केयर जो लास्ट इशू बंद हुआ था उसका आज लिस्टिंग का दिन, एक सौ छियासी रुपीस का इशू price सक्सेसफुली 525 करोड़ रुपए जुटा लिए हैं। ये इशू करीब साढ़े आठ गुना बढ़ा था। आज से एक ऑफरिंग खुल भी रही है, आईपीओ मुक्का प्रोटीन्स आज खुलेगा, मंडे को बंद होगा। 26 से 28 रुपए का price बैंड है, ये एक रुपए की फेस वैल्यू वाला शेयर है। 224 करोड़ रुपए जुटाने की योजना। भारत हाईवेज का इनविट, प्लैटिनम इंडस्ट्रीज, एक्सिकॉम टेली, वो सब खुले हुए हैं। ये दो आज बंद होंगे, प्लैटिनम और एक्सिकॉम। जापान के रिटेल सेल्स और हाउसिंग स्टार्ट्स का नंबर, फ्रांस जर्मनी के सीपीआई यानी कि इन्फ्लेशन के नंबर्स, कनाडा का जीडीपी, यूएस का आज ज्यादा रेलेवेंट आएगा पीसीई जनवरी का, अभी तो Q4 का आया था, डेटेड था, पीसीई जनवरी का आज आएगा और इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स आएंगे। कुछ और एफओएमसी स्पीकर्स लाइंड अप है आज, बॉस्टिक, गोल्सबी, मेस्टर, सबकी स्पीचेस लाइंड अप है। हमारा पड़ोसी पाकिस्तान, उसके लॉ मेकर्स आज अपना प्राइम मिनिस्टर चुनने जा रहे हैं। पता है वैसे कौन होगा, लेकिन फिर भी चुनेंगे तो चुनेंगे। आज वैसे पुतिन साहब भी अपने देश में पार्लियामेंट को संबोधित करने जा रहे हैं, तो देखते हैं वहां से क्या निकल के आएगा। आज की कमोडिटी स्ट्रैटेजी पे ले चलता हूं।
एसएमसी ग्लोबल सिक्योरिटीज ने मदद करी है वंदना भारती की तरफ से, वो कॉल्स है। नेचुरल गैस खरीदने का मन 153 के स्टॉप के साथ, सोना लेकिन बेच के चलिए 62 350 का स्टॉप लॉस यहां पे प्लेस करिएगा। बाकी के लेवल्स आपकी स्क्रीन पे। नेचुरल गैस खरीदना है, सोना बेचना है। छोड़े जा रहा हूं गिफ्ट निफ्टी के, आज तो स्थिर संकेत हैं। कल आधे घंटे तक क्या हुआ था, मामला ठंडा पड़ना शुरू हो गया था, आज वहीं डटे खड़े हुए हैं 40-45 पॉइंट मजबूती के साथ शायद शुरुआत करेंगे ऐसे गिफ्ट निफ्टी के संकेत। इस नोट पर Morning Call में इतना ही। ब्रेक, ब्रेक के उस पार सीधा सौदा। नमस्कार।